हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Gungun fashion world में। तो दोस्तों, आज हम आपको बहुत ही प्यारी सी बोट नेक डिजाइनर kurti की गले की डिज़ाइन बताने जा रहे हैं। यहाँ पर हमने पीछे के पल्ले को हटा के आगे का पल्ला ले लिया है। ये हमारे दोनों पल्ले आगे के खुले हुए भाग हैं। इसको हम बराबर से सेट करके आपको इसकी नाप बता देते हैं। तो यहाँ पर हमने इसके साढ़े सात शोल्डर लिया है और आगे आधा इंच एक्स्ट्रा ले लिया है, जिससे हमारी पट्टी आगे की फोल्ड होके अंदर की तरफ जाएगी। तो यहाँ पर हमारी दोनों पट्टियाँ आगे की तरफ से फोल्ड हो जाएंगी। बाकी की नाप हम बकरम पे लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने बकरम को डबल फोल्ड करते हुए सेट कर लिया है। अब हम इसमें गले की डिज़ाइन लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने गले की चौड़ाई पाँच इंच रखी है और गले की लंबाई हमने छः इंच रखी है। अब हम इसका एक चौकोर बॉक्स तैयार कर लेंगे और इस पर डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम इसको गोलाई से देते हुए सीधे वी शेप में हल्का सा राउंड देते हुए इसमें गोलाई लगाएंगे। यहाँ पर हम ऊपर पे हाई नेक के डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पर हम आधा इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए इसको हम कट कर लेंगे। दोस्तों, ये हमारी छत्तीस साइज चेस्ट की kurti का डिज़ाइन है। तो यहाँ पर हम अपने हिसाब से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कपड़े को कट कर देंगे। तो आगे की तरफ से हम गले को पूरा अलग नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हम बीच से कट करते हुए जो हमने निशान लगाया है वहीं से हम इसको कट कर देंगे। दोस्तों, आजकल इस गले की डिमांड बहुत ही ज़्यादा चल रही है और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो यहाँ पर हमारा गला कट गया है। अब हम इसके मेन सेंटर पर निशान लगाएंगे और यहीं से हम इसको कट कर देंगे और दोनों पल्लों में अलग-अलग इसको हमें चिपकाना है और दोनों पल्ले अलग-अलग बनाना है, क्योंकि ये हमारी फ्रंट साइड ओपन kurti है। तो यहाँ पर हमारे गले को हमने कपड़े के साथ अटैच कर लिया है और अब हम इसको कपड़े के साथ बीच से अलग कर देंगे और दोनों पल्लों में अलग-अलग इसकी सिलाई होगी। तो यहाँ पर हमने कपड़े को दोनों अलग कर लिए हैं। अब हम इसके एक पल्ले में गले को एक भाग को ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पर हमने जैसे हमने कटिंग की थी सेम वैसे ही हमें रखते हुए कपड़े पे इसके साथ इसको पिन अप करके इस पर सिलाई लगाना है। ऐसे ही सेम हम दूसरे पल्ले पे दूसरा वाला भाग रखते हुए ऐसे ही गला तैयार कर लेंगे। दोस्तों, अब हम इस पे जहाँ से हमने कटिंग की थी वहीं से इस पे सिलाई लगाएंगे। दोस्तों, Gungun fashion world आपका अपना चैनल है। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने गले पे सिलाई लगा दी है। अब हम बाहर की तरफ से बकरम के साथ कपड़े को अटैच करते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। दोस्तों, आपको हमारे चैनल पे तरह तरह के ब्लाउज की बिना बकरम के डिज़ाइन की कटिंग और स्टिचिंग, तरह तरह के बैग की स्टिचिंग और कटिंग का फुल ट्यूटोरियल दिया गया है। उसमें आप जाके आसानी से बहुत ही बेहतर तरीके से सीख सकते हैं। और आपको जिस भी चीज़ की कटिंग चाहिए आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम उसकी कटिंग डालने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमारा गला तैयार हो गया है। अब हम इसमें मोड़ते हुए अंदर की तरफ से इस पर एक सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही हमें दोनों पल्ले तैयार करना है।
दोस्तों, आजकल शादी पार्टी में ओपन फ्रंट की kurti गाउन ज़्यादातर डिमांड में चल रहे हैं, तो इसलिए हमने आपके चॉइस पे ये गला तैयार किया है। हमें उम्मीद ही नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगी। तो यहाँ पर हमने एक गले को तैयार कर लिया है। ऐसे ही हम दूसरा वाला भाग भी बराबर से सेट करते जाएंगे और इस पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमने दोनों पल्ले को तैयार करके इस पर सिलाई लगा देनी है और गले में हमें डबल सिलाई लगानी है, जिससे कि हमें तुरपन करने की ज़रूरत ना पड़े। आप चाहे तो इस पर तुरपन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने दोनों पल्ले तैयार कर लिए हैं। अब हम इसके अंदर की डिज़ाइन तैयार करेंगे और आगे से इस पर हमने लूप्स लगाई है, यहाँ पर हम लूप्स तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको दोनों तरफ से आधा इंच की तरफ फोल्ड कर देंगे। आप चाहे तो इस पर पहले सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन हम इसमें लूप साथ ही सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने तीन इंच की चौड़ी पट्टी ली है और इसकी लंबाई हम चौबीस इंच लेंगे। और यहाँ पर हमें जहाँ तक हमें लूप्स अटैच करनी है वहीं तक की हम उतनी लंबी पट्टी ले लेंगे। तो यहाँ पर हमने चौबीस इंच लंबी पट्टी ले लिया है और इसको डबल फोल्ड करते हुए हम सिलाई लगा देंगे। ये पट्टी हमारी लूप्स के दोनों पल्लों के बीच में रहेगी, जिससे कि हमारा आगे का भाग एक साथ अटैच हो जाए। हम इस पट्टी को पूरा डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे और एक पट्टी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लिए हैं। अब हमारी पट्टी बनके तैयार हो गई है। अब हम आगे के पल्ले में गले की तरफ से लूप्स को ज्वाइंट करते जाएंगे और इस पर सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर हमने लूप्स बना के तैयार करी हैं। और अगर आपको इस लूप्स की डिज़ाइन देखनी हो कि कैसे बनती हैं तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। हमने वहाँ पे इस लूप्स को बनाने का बहुत ही आसान तरीका बताया है। और आप चाहे तो थर्माकोल की गोली से बना सकते हैं या फिर छोटे-छोटे कतरनों से भी लूप्स तैयार कर सकते हैं। हमने उसमें दोनों तरीके बहुत ही आसानी से बताए हैं, आप चाहे तो बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमें लूप्स को बराबर से सेट करते जाना है और आगे के पल्ले में बराबर दूरी देते हुए ये लूप्स लगानी है। आप चाहे तो बराबर से सटा सटा के भी लूप्स लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने थोड़ी थोड़ी दूरी पे, जैसे कि हमने डीपी दिखाई है, सेम वैसी ही हम इसमें kurti तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम बराबर से लूप्स रखते जाएंगे और इसमें सिलाई लगाते जाएंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो सबसे पहले आप इसे अटैच करते समय कच्चा कर लें, उसके बाद ही इस पर पक्की सिलाई लगाएं। दोस्तों, ये डिज़ाइन देखने में जितनी ज़्यादा खूबसूरत है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। बस आप हमारा ट्यूटोरियल ध्यान से देखते जाइएगा और स्टेप बाय स्टेप उसको सीखते हुए आप भी घर बैठे ऐसी ही kurti तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें बराबर से लूप्स को सेट करते जाना है और ऐसे ही हम सारे लूप्सों को सेट करते हुए इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो गाइज, अगर आपको कोई भी दिक्कत लगे तो आप हमें कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं, हम उसका पूरा जवाब देने की कोशिश करेंगे। आपको जहाँ ना समझ में आए उसे आप कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर हमें बराबर से ऐसे ही लूप्स रखते जाना है और सारे पल्ले में ऐसे ही तैयार करते जाना है। तो यहाँ पर हमने सारे लूप्स को अटैच करते हुए एक पल्ला तैयार कर लिया है। अब हम इसमें जो पट्टी हमने सिली थी उसको अटैच करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जो हमारा अपोजिट वाला पार्ट है उसको डबल फोल्ड करते हुए इसे बीच सेंटर पर रखते हुए सबसे पहले इस पर हम सिलाई लगाएंगे, जिससे कि हमारी लूप्स बराबर से सेट हो जाए। तो यहाँ पर हम आधी दूरी पर आगे का पल्ला दूसरा वाला इस पर रखते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। इसमें हमने हमारे चैनल पे तरह तरह के बहुत ही प्यारे प्यारे छोटे छोटे कतरनों के इस्तेमाल से तरह तरह के यूनिक आइटम बना के दिखाए हैं। आप चाहे तो हमारे चैनल पे जाके उसे देख सकते हैं और अपने घर को चार चांद लगा सकते हैं। उसमें हमने बहुत ही सुंदर सुंदर सामान बना के तैयार किए हैं। तो यहाँ पर हम कपड़े के ऊपर डबल सिलाई लगा लेंगे जिससे कि हमारी पट्टी मजबूत हो जाए और इसके साथ ही हम आगे का पल्ला बराबर से तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने डबल सिलाई लगा दी है। अब हम लूप्स वाला पल्ला रखते हुए इस पर भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमें पट्टी के साथ नहीं बल्कि नीचे तक पूरी डबल सिलाई लगानी है और हमने यहाँ पे दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है। अब हम लूप्स वाला पल्ला इसके साथ रखते जाएंगे और इस पर सिलाई लगाते जाएंगे। तो याद रहे हमारा जहाँ से हमने दूसरा पल्ला जॉइंट किया है वहीं से इसको बराबर रखते जाएंगे और इस पर सिलाई लगाते जाएंगे, जिससे कि हमारे कुर्ते में गैप ना आए और बराबर से सेट हो जाए। तो गाइज, अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको आगे किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, हम उसे डालने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमें लूप्स अटैच करते हुए नीचे तक बराबर से आगे के पूरे पल्ले में सिलाई लगा देनी है और इस वाले पल्ले में भी हमें डबल सिलाई लगाते हुए आगे का पल्ला तैयार करना है। दोस्तों, Gungun fashion world में आपको तरह तरह के ब्लाउज के बैक नेक बिना बकरम के बताए गए हैं और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन तैयार की गई है। आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं और अपने या अपनों के लिए बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जहाँ से लूप्स अटैच की है वहाँ से हम बराबर से इसको नोचेस लगाते हुए सेट कर लेंगे। उसके बाद ही हम ऊपर तक इस पर सिलाई लगाएंगे, जिससे कि हमारा आगे का पल्ला दोनों बराबर से सेट होके वहाँ पे अटैच हो जाए और खुले ना। तो यहाँ पर हम बराबर से कपड़े पे डबल सिलाई लगाते जाएंगे और अपना गला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम आगे के पल्ले में सिलाई लगा चुके हैं। अब आगे के पल्ले में हम ऊपर की अलग से कटिंग बताएंगे और इसमें गला अलग से सेट करते हुए जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं वैसे ही बनाने के बारे में बताएंगे। दोस्तों, ये हमारी बोट नेक डिजाइनर kurti है और देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो यहाँ पर हम जो बकरम हमने कट किया था गले का वही ले लेंगे।
और उसी को डबल फोल्ड करते हुए इस पर हम आगे की डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने आगे के गले की लंबाई तीन इंच ली है और इसको बराबर से रखते हुए तीन इंच की चौड़ाई लेते हुए इस पर हम गोलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने गले की गोलाई ले ली है और मेन सेंटर पे जहाँ से हमने कोना बनाया है वहाँ से हम इसे सीधे निशान पे फोल्ड करते हुए इस पे निशान लगा देंगे और यहीं से हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने अपने डिज़ाइन को कट कर लिया है। अब हम इसी को अटैच करते हुए कपड़े पे आगे के गले को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक टुकड़ा ले लिया है। अब हम इसको बराबर से चारों तरफ से इस पर बराबर से सेट करते हुए सिलाई लगा देंगे, जिससे कि हमारा बकरम अटैच हो जाए। आप चाहे तो पेपर पेस्टिंग का भी उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें चारों तरफ बकरम पे सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद ही इसको हम डबल कपड़े पे अटैच करते हुए इसमें सिलाई लगा के गले को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने आगे के गले को तैयार करने के लिए एक टुकड़ा और लिया है और इसको साइड से सिलाई लगाते जाना है। जहाँ से हमने साइड पे बकरम पे सिलाई नहीं लगानी है, उसके किनारे किनारे से ही सिलाई लगानी है। और इसको कट करते हुए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट करके निकाल देंगे। उसके बाद ही इसको हम फोल्ड करते हुए इसकी डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने कपड़े को उलट के सीधा किया है और कोने को अच्छे से हम इसको सेट करते हुए इसके दोनों कोने निकाल देंगे और बराबर से इस पर मेन सेंटर पे एक निशान बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने मेन सेंटर पे निशान बना लिया है। अब हम नीचे से जहाँ पे हमारी kurti अटैच होगी वहाँ पे भी बराबर से हम दो इंच का निशान बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने निशान बना लिया है। अब हम इसको मेन सेंटर पे बराबर से रखते हुए kurti के साथ अटैच करेंगे। तो यहाँ पर अटैच करने से पहले हम इसको बराबर से सेट कर लेंगे और इस पर पिनअप लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ से इस पर बराबर से रखते हुए पिनअप लगा दी है। तो आप भी ऐसे ही गला सेट कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको कच्चा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इस टुकड़े को गले पे सेट कर दिए हैं। अब इस पर हम बराबर से एक सूत की दूरी लेते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे और इसको बराबर से इस गले के साथ सेट कर लेंगे। ये हमारा डिजाइनर गला है और देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है और लोग आजकल ऐसे ही गले की डिमांड ज़्यादातर कर रहे हैं। यहाँ पर हमें डबल सिलाई लगाते हुए ही इसे गले को अटैच करना है और आगे से बराबर से इसको सेट करते हुए हमें इस पर डबल सिलाई लगा देनी है। दोस्तों, इस गले को बनाने के लिए हमें एक्स्ट्रा बकरम की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है और जो हमने गला तैयार किया है उसी पे हम इसको तैयार भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि हम बराबर से इस पे किनारे से सिलाई लगाते जाएंगे और इस गले को सेट करते हुए इस पे सिलाई लगा देंगे और ये गला हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम इसमें साइड से डोरियाँ लगाएंगे। तो सबसे पहले हम नीचे के गले में लेस को अटैच करते हुए इसको बराबर से सेट कर देंगे और अपना गला तैयार कर लेंगे।
दोस्तों, आपको अगर कहीं भी समझने में कोई दिक्कत आ रही हो तो आप हमें कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं, हम उसका समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमें पूरे गले में लेस को अटैच करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। दोस्तों, ये हमारा न्यू डिजाइनर kurti का नेक है जो आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। लोग इसे यू कट में या पान शेप में या हार्ट शेप में कैसे भी बना के गले को तैयार करवा रहे हैं। तो अब हम इसके पीछे का पार्ट लेंगे और बीच सेंटर पे इस पर हम बराबर से फोल्ड करते हुए इस पर हम छः इंच पे एक निशान बनाएंगे और यहीं पे हम उस पर चैन अटैच करेंगे, क्योंकि हमारा फ्रंट साइड भी एकदम बराबर से रहेगा, इसमें ज़रा सा भी पीछे गला नहीं रहेगा। तो यहाँ पर हमने मेन सेंटर पर निशान लगा दिया है। अब हम इसमें दो इंच की पट्टी रखते हुए इसका पहले गला तैयार करेंगे, उसके बाद ही इस पर हम चैन अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हमें जहाँ से हमने निशान बनाया है दो सूत की दूरी लेते हुए हमें डबल सिलाई लगा लेनी है और इसे तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर हमने डबल सिलाई लगा दी है। अब हम इसके बीच सेंटर पे कैंची से कट कर देंगे। याद रहे कि हमारी सिलाई न कटने पाए और जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे भी हम कट करके अलग कर देंगे। दोस्तों, ये डिज़ाइन देखने में जितना ज़्यादा खूबसूरत है, बनाने में उतनी ही ज़्यादा आसान है। बस आप लोग स्टेप बाय स्टेप पूरा ट्यूटोरियल देखते जाइएगा और ऐसे ही आपको पूरा समझ में आ जाएगा और आप भी घर बैठे ऐसे ही डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने बीच से कपड़े को कट कर दिया है। अब हम इसमें ऊपर से एकदम किनारे से इसको कपड़े को अटैच करते जाएंगे और इसको अंदर की तरफ से फोल्ड करते हुए गले पे हम सिलाई लगाते जाएंगे, जिससे कि हमारा कपड़ा अंदर की तरफ से सेट हो जाए। उसके बाद ही इस पर हम चैन अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल किनारे से ही इस पर सिलाई लगाते जाना है और कपड़े को सेट करते जाना है। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें चैन बाद में अटैच करेंगे। सबसे पहले हम आगे के पल्ले को रखते हुए इस पे दोनों शोल्डर को अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हम किनारे से शोल्डर को रखेंगे और किनारे से ही अटैच करेंगे। आगे जो हमारा एक्स्ट्रा भाग है वो हमारे पीछे पल्ले में फोल्ड होके उसके बाद ही उस पर चैन लगेगी। तो यहाँ पर हम दोनों पल्लों को बराबर से रखते हुए सिलाई लगा देंगे और ऐसे ही पीछे की तरफ से दूसरा पल्ला भी सेट कर देंगे और इस पे भी हम सेम तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर आधे इंच की दूरी लेते हुए ही हम दोनों शोल्डर को अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हमारे दोनों शोल्डर अटैच हो गए हैं। अब हम इसको अलग कट करके सीधा कर लेंगे, उसके बाद ही इस पे हम फोल्ड करते हुए जॉइंट पे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने जो एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है उसे अंदर की तरफ से बराबर रखते हुए फोल्ड कर लेंगे और दोनों कंधों पे बराबर से इस पर सिलाई लगा देंगे। दोस्तों, इस वीडियो में आपको छोटी-छोटी पूरी जानकारी दी गई है, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, आप उसे देख के अपने हिसाब से सीख सकते हैं। तो यहाँ पर हम आधा इंच की दूरी लेते हुए दोनों शोल्डर पे सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पर हमने दोनों शोल्डर में सिलाई लगा दी है। अब हम आगे की पट्टी तैयार करेंगे, जो कि हम गले के बीच में कॉलर बनाएंगे। तो यहाँ पर हम दोनों साइड में पट्टी लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है और सात इंच लंबी पट्टी ली है। ऐसे ही दोनों पट्टियों को फोल्ड करते हुए हम इस पर सिलाई लगा देंगे और पट्टी तैयार कर लेंगे। तो ऐसे ही हमें दोनों पट्टियों को तैयार कर लेना है। उसके बाद ही हम आगे के गले में इसको अटैच करेंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों पट्टियाँ तैयार कर ली हैं। अब हम इस पर दोनों साइड से ऐसे ही पट्टी रखते हुए सिलाई लगा देंगे और उसके बाद ही हम इस पर लेस अटैच करेंगे। दोस्तों, ये डिज़ाइन देखने में जितनी खूबसूरत लगती है, बनने में भी उतनी ही आसान है। अगर आप बिगनर्स हैं तो step by step full tutorial देख लीजिएगा, उसके बाद ही आपको ये समझ में आएगी, वरना अगर बीच से आप कट करके देखेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगी। तो यहाँ पर हमारी पट्टी तैयार हो गई है। अब हम सबसे पहले पीछे के पल्ले में चैन को अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पर हम बीच सेंटर पे चैन को रख देंगे और उसके बाद ही दोनों तरफ से हम बराबर से इस पर सिलाई लगा देंगे और चैन को अटैच कर देंगे। आगे की तरफ हम इसके जिप को पीछे कर देंगे और फोल्ड करते हुए इस पर बराबर से सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही हम दोनों साइड सिलाई लगा देंगे। दोस्तों, Gungun fashion world में आपको एक से बढ़कर एक तरह तरह की ब्लाउज की डिज़ाइनें, कुर्ते की डिज़ाइनें और तरह तरह के घर की सजावट के सामानें देखने को मिलेंगी। बस आप लोग ऐसे ही अपना प्यार हमारे चैनल को देते रहिएगा और हमें सपोर्ट करके सब्सक्राइब करते रहिएगा। यहाँ पर हमने दोनों तरफ से ऐसे ही दो सूत की दूरी पर सिलाई लगाते जाना है और चैन को अटैच करते जाना है। दोस्तों, आगे आपको कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसे डालने की पूरी कोशिश करेंगे। ये गले की डिज़ाइन हमने एक कस्टमर के डिमांड पे ही बनाया है और इसका फुल ट्यूटोरियल दिखाया है। हमें उम्मीद है कि उनको यह डिज़ाइन आसानी से समझ में आ रही होगी और वो भी ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप देखते हुए अपना गला तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने चैन पे सिलाई लगा दी है, ये हमारी चैन बनके तैयार हो गई है। अब हमने जो आगे पट्टी लगाई है उस पर लेस अटैच करके कॉलर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम आगे से पट्टी और लेस को दोनों को फोल्ड कर लेंगे और पट्टी पे बराबर से लेस रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। दोस्तों, आप चाहे तो इस पर कॉलर बना के भी तैयार कर सकते हैं या भी पतली से पट्टी और डोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमने पट्टी से अटैच करते हुए गला तैयार किया है और इसमें हम आई और हुक की मदद से कॉलर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम पूरे पट्टी में लेस को अटैच कर देंगे, उसके बाद ही इसमें आई और हुक अटैच करेंगे। अगर आपको आई और हुक का तरीका लगाने का नहीं आता तो हम आपको इस वीडियो में वो भी लगा के बताएंगे। तो यहाँ पर हम आगे की तरफ से भी फोल्ड करते हुए कॉलर को डबल करके इस पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमारा कॉलर बन के तैयार हो गया है। अब हम इसमें आई और हुक लगाएंगे। तो यहाँ पर हम एक तरफ आई तैयार करेंगे और दूसरी तरफ हुक तैयार करेंगे और बाकी की सिलाई सेम जैसे कुर्ता बनता है वैसे ही हमें इस कुर्ते को सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले हुक को अटैच करते हैं। यहाँ पर हम बीच में हुक को रखेंगे और उस पर सिलाई लगाते हुए सुई की मदद से इस हुक को पक्का कर लेंगे। यहाँ पर हमें अच्छे से हुक को पक्का कर लेना है जिससे कि हमारे धागे निकलने न पाए।
अब हम दूसरी तरफ इसमें आई बनाएंगे। तो यहाँ पर आई बनाने के लिए दो सूत की दूरी लेना है और गैप देते हुए इसमें हम आई बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी आई भी बन गई है। अब हम ऐसे इसको एक साथ ज्वाइंट करते हुए इस पर कॉलर बना लिए हैं। तो गाइज हमारा कॉलर और गला बन के तैयार हो गया है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में।